हेलो एवरीवन वेल्कम टू आयूश्ट कासेज आज है 11 निवंबर और आज हम अपना करेंट एफेर्स के सीरीज डे चू स्टार्ट करते हैं तो चलिए देखते हैं आखिर आज 11 निवंबर में क्या भूआ था हाँ आज ही के दिन को मानना जाता हमार भारत के सिक्छा दिन को आवर इंडिया किस लिए आखिर ना कोई बिदे को कोई बिडे मना आते तो किस्लिए में मनाते तो मान ने मिन मोर्टीव है किसके लिए अफ मौलाना अबुल कलाम जो बॉर्ण कभ हुए थै और 11 जमूमबर 1888 में इस दिन को मनाते इनको याद रखने के लिए और कहां से वो जन लिये थे अगर आपको पता हो बोड़ी एंटरेस्टिंग है ही इस आवर फॉर्स एडुकेशन मिनिस्टर ऑफ अब इन डिया हमारा अजाद देश का यह हमारे पहले फॉर्स एडुकेशन मिनिस्टर थे जो कब तक थे शर्फ रॉं 15 अगस्ट 1947 टू 2nd यौंड फैवरी 1958 मला बहुत ही अच्छे समय तक ही हमारे भारत देश में फॉर्स एडुकेशन प्राइम मिनिस्टर का रोल निभाया तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं हमारे आज के लेटेस्ट करेंट अफिर्स के क्वेस्टन तो हमारा पहला क्वेस्टन है फो इस गुए तो बीडिशे पर्सन अफ कमिशन ओफ एर क्वेस्टन मेंजमेंट अड वेर तो कौन हमारे वाल्यू गुनवनता प्रभंधन और कहां की कमिशन के अध्यक्षब बनने जा रहे हैं क्या किसी को आडिया है यह भी जस्ट दस तारिक को ही हुआ है रखन क्यों है आठ हूं है हमारे हैं हनू प्रbie खिछी कुटि हम ही और तो क्न इस गुए समयन चेन तो एंस की और अन्हान काहतों है C A Q M, उसको उन्हों शॉट में कहते है C A Q M, the C A Q M was formed, यह formed कर वह था हमाना C A Q M, the C A Q M was formed on October 28, और आपको यह जान के बहुत ही शॉकिंग लगेगा, कि जो C A Q में है न, यह after dissolving 22 years old, prominentry एक company था उसको डुबा के, dissolving मतलब उसको डुबा के यह company बना था, उसका नाम क्या है उसको कहते है, E P C A, E P C का full form क्या होगा हमारा, environment, pollution, prevention, and control authority, E P C का full form क्या होगा है, environmental, pollution, prevention, and control, authority, ठीक है, तब हम चलते हैं हमारे next question के तरफ, तो second question है हमारा, RBI to elevate impact of dash campaign, तो RBI जब एक campaign आने वाला है, आपको यहां से कौन से campaign आने वाला है, उस campaign का नाम, आप मुझे सोचो, तक मैं इसको Hindi बताता हूँ, RBI, जो मुल्यांकन करने के लिए, RBI dash, अभियन का प्रभाव लाने वाला है, क्या लाने वाला है, उसको उस प्रभाव कुनो नाम है, RBI कहता है, जी हाँ, यही campaign है, RBI कहता है, एक नाम आप campaign आने वाला है, और यह campaign पता है, कितने languages में है, इस campaign will be in languages, 14 languages, 14 भाशाओं में, ताकि लोगों को इसके बारे में knowledge मिने, इसको अच्छे से समाझ सके, तो आखिर, RBI को यह campaign लाने गया, क्या जुरत पड़ी गया था, जो यह campaign का जो नाम है, हमारा RBI कहता है, तो इसलिए लाने गया था, ताकि जो उनके customers है, ताकि RBI की customers है, वो उनको financial education दे सके, और इसलिए पता है, RBI ने यह पहली बार, RBI का 1st 360 degree campaign है, क्या मैंने बोला, यह हमारे, यह हमारे करेंटी पर इसके इंपोर्टेंट है, यह क्या है, RBI का 1st 360 degree campaign, 360 degree campaign मतलब क्या, यह all over the mass media, और over the mass media, mass media मतलब TV से लेके newspaper थर, newspaper से लेके books थर, books से लेके even radio, और साथी साथ इस पर RBI ने EOI को भी बुलाया है, EOI क्या होता है, expression of interest, expression of interest गो होते है, पहले बात expression of interest के eligibility चाहिए, eligibility कैसे मिलेगा, आपको इस सीम campaign का, आपको कम से 5 projects का, आपके पास 5 projects का, आपके पास experience होना चाहिए, तब आप आते हैं, expression of interest में, next question हमारा, who is going to be the managing director and chief executive of Petronet LNG Limited, तो कौन है, Petronet LNG Limited के प्रबंध दिदेशक और मुख्य कारेकारी कौन होने जा रहे है, तो कौन होने जा रहे है, तो उनका नाम है हमारा, Akshay, Akshay, Akshay क्या कुमार, तो यहां दखने का memory टिक बनता है, जब भी Petronet का बात आएगा, और उपी से किसका बात आएगा, जब chief executive का बात आ रहे है, तो अब अक्छे कुमार यहां दखना है, लास्ट के ओपर, प्रभात सिंग्, यह कौन है, जिसे नोंने पांच साथ का फाइगार्स कम्प्रीट की टिक बात आएगा, किया है, इस position में, five years complete किया है, इस position में, next question, who is the Indian oil corporation chairperson, where is the headquarter of oil corporation and Indian oil corporation कब found हुआ था, भारत्य तेल निगम, Indian oil corporation कब हुआ था, भारत्य तेल निगम, कि अधियक्ष कोन है, मदब chairperson कोन है, मुख्याले कहां है, headquarters कहां है, and found कब हुआ था, स्थापिट, कब हुआ था, so who is the chairperson of IOC, Indian oil corporation, so he is Shrikant, Madhav, Vaidya, so कौन है हमारे IOC के Shrikant, Madhav, Vaidya, कौन है हमारे, यह हमारे chairperson, यह कौन हमारे chairperson, अब हमारे IOC के headquarter कहां है, हमारा IOC का हमारे headquarter कहां है, आलवे का कहां था, मुंबई, महराष्ट में, तो हमारे IOC का कहां पर है, वो है नहीं दिल्ली में, वेर कहां New Delhi, और हमारा IOC कब found हुआ था, वेर, on which year the IOC is founded, क्या किसी को याद है, वेर, वेर, the IOC on which date founded, the IOC was founded on 30th July, July? 30th June 1959, on which year? 30th June 1959, next question, who author wins the JCB prize for the literature, किस लेखक ने साहित थे कह लिए JCB पूरसकार जीता, so कौन लेखक थे जिन्नोंने लेखक ये जीता को मैं बताता हूँ, he where, वो कौन थे, Maliyalam author थे, वो कौन थे, Maliyalam author थे, और Maliyalam author का नाम क्या था मालम है, ish, marish, marish, marish करते में नरीष नहीं दा था, ash, marish, क्या नाम है, ash, marish जिसने JCB prize जीता है, तो ये JCB prize क्या है, JCB prize किया है, JCB prize को is regarded, मन उसे माना जाता है as the richest, JCB को क्या मन जाता है, as the richest library, इसको माना जाता है तो रिचेस्ट लाइबरी लिट्रेचर प्राइज इसको माना जाता है और यह हमारे महत्व से उनने क्या रिखा कौन लिखा जो ने मिल गया पता है और आपको पता है इनको इस नोवल को लिखी कि नहीं प्राइस बनी कितना मिला और यह तो मलियाला में लिखेते हैं तो इसको ट्रांसलेट क्या उसे 10 लाक रुपीज मिले उसे कितने रूपीज मिलेao उसे 10 लाक रुपीज और जिणों ने ये ट्रांसलेट केया तो उनका था से किने में ल्पीज से clutch व्यक्सट खत्म होता है तो अगर आपको इमेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक बटन को दबादेना और इसे प्रेंड को अपने सारे सीवेब्स से फ्रेंड से जरूश शेयर करना और अगर आप हमारे चैनल मेंने ये हो तो प्लीЗ सब्सक्राइब को दबादेना or do not forget to hit that bell icon so ta-ta, bye-bye